और आपको तो शायद पता होगा कि पहाडों पे लगा लबा जाम आसानी से नहीं पार होता और कभी-कभी तो एक-एक दिन लग जाते हैं लोगों को जाम में फसे रहने में पर रास्तों में देखने वाले ये खुबसूरत नजारे बस मानो मन को मुह ले रहे थे और हम भी अपनी फिक्ड को धुए में उड़ाते इन खुबसूरत नजारों का अनंग ले रहे थे कि हुए मानोंन अल्ट से रहे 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 नाद परे जारे पीधार में भी दोगए में भीम्हार ुन्साओई ाधिम्हार कि युपस्यार घ्टय खिए की अटत। झाल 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 इन सभी के बीच हमने जाम को क्रॉस किया और लगभग बारा बजे तक हम नैपाल की राजधानी काटमांडू की नए बस अड़ा जिसको की वहाँ पर नया बस पाड कहा जाता है वहाँ पहुँच गए बस अड़ा काफी बड़ा और सिस्टेमाटिक था ऐसा लग रहा था कि बस अभी नया नया ही बना हो वहाँ पर हर चीजे नहीं थी इसके बाद हम लोगों से पशुपदीनात मंदिर के बारे में पूचते हुए बस अड़े से बहाँ निकले और सरक की दूसरी तरफ से टैक्सी करके पशुपदीनात मंदिर की तरफ आगे बढ़ने लगे पशुपदीनात मंदिर के लिए बस स्पार्क से जो टैक्सी मिले उसने हमसे 20 नयपाली रुपए लेकर पशुपदीनात मंदिर तक पहुचा दिया क्योंकि मैं अपने दो और सातियों के साथ गया था तो हम तीनों ने ये डिसाइड किया कि हम आज पसुपतिनाद मंदिर घुमेंगे और उसके बाद रात को अराम करके अगले दिन नैपाल की और जगा को देखेंगे और हमने ऐसा ही किया हमने पसुपतिनाद मंदिर क्रॉसिंग के पास में एक शद्धा रसिडेंशी नाम का होटल लिया जो कि हमें AC रूम तीन लोगों के लिए मात्र दो हजार रुपय में माफ कीजिए का दो हजार नैपाली रुपीज मतलब लगबग 1250 इंडियन रुपीज में मिल गया क्योंकि मंदिर पांच बज़े खुलने वाला था और हम एक बज़े तक होटल में चेक इन कर चुके थे हमने नहा दोकर थोड़ा आराम किया और फिर मंदिर के तरफ निकल पड़े हलो दोस्तों वेलकम चैनल और इस टाइम मैं पश्तुपदीनाथ मंदिर के बिलकुल पास में हूँ यह जो आप एरिया देख रहे हैं यहां पे अगर मैं आपको दिखाओं तो काफी शांती यहां पे और ग्रीनरी है काफी मैं देख पा रहा हूँ यहां भी देखिए में इस लिखा हुआ है जो अधिनाथ करके और अब आगे अंदर जाके देखते हैं कि क्या रास्ता है और कहां से मंदिर के दर्शन कर सकते हैं जो में मंदिर है इधर से अगर आप देखेंगे तो अंदर जो ए गिंगर टाइप पर देख रहा हैं तबसे आपको सामने का देखा जाता हूं में विव काफी शान्त है और काफी जो है यहां पर शांती है जो ग्रीन फी है नैच्रल मेरे बगल में आप देखेंगे यहां पर गार्डेन बना हुआ है काफी खुप सुर्ट गार्डन है तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इस वाए हम लोग मंदिर में यहां पर मैंने देखा एक बहुत इच्छी सुविधा है अगर आप मंदिर जाड़े दर्शन करने तो आप जूते चपल यहां निशुन की जमा कर सकते हैं और यहां से बस मंदिर कुछ ही दूरी पर है मैं आपको देखाना है कि जब आप जूते चपल यहां जमा सकते हैं आइए आपको दिखाता हूं अंजर से मंदिर कैसा लगता है यह है शिवलिंग यहां पर मंदिर के पास ही यह शिवलिंग है इसकी भी यहां पर लोग पूजा करते होंगे यह सगी आप देख सकते हैं और यहां ब एक छोटा सा कुवा मुझे नजर आ रहा है कुवा कि अगर जैसे ही मैं आगे बढ़ता हूं तो मैंने देखा यहां पर कबूतरों को दाना डानने के लिए एक जगा बनीवी मंदिर में यह बहुत ही कि अगर द्रिश यहां धेर सारे कबूतर एक साल बठें बंदर भी यहां पर आ जा रहा है कुछ काने की तलाश में अगर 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 यहां अभी बंदरों ने तुरन तुरन से हमला किया एक दूसरे को पर जाओ क्या खूबसूरत बागों से सजा मंदिर का रास्ता चारों तरफ पहाडों से घिरा शेहर काट मांडू और उसमें भोले बाबा के मंदिर के निकट ये गार्डन और पार्क पसमानो मन को लुभा लेने वाला द्रश्य था क्योंकि हम कैमरा लेकर अंदर शूट नहीं कर सकते थे तो गार्ड ने मुझे गेट पर ही रोक कर कैमरा बंद करने को कहा और मैंने रूल को फॉलो किया दोस्तों अभी इसको मेरी जिसमत कह लिए अभी तुरंट से बारिश हुई है यहाँ पर बारिश के बाद यह और खुशूरत लगने लगा है मंदिर का जो यह प्रांगर है उसके बाद हमने भोले बाबा के दर्शन किये और वापिस आकर यह डिसाइड किया कि इतना लंबा सफ़र से सब ठक चुके थे तो होटल जाकर आराम करके दूसरे दिन पर नेपाल खुमने की प्लानिंग करेंगे और फिर हमने ऐसा ही किया रात में जब मैं होटल से खाना खाकर बाहन निकल रहा था तो मुझे होटल वाले ने एक चौकाने वाली बात बताई जो कि वाकई में हैरान कर देने वाली थी वाले प्लानि जो कि वाले नेगा करेंगे झार कर दो कि वाले प्लानिंग करेंगे